ranchi Jharkhand की राजधानी होने के साथ ही अपने टूरिस्ट डेस्टिनेशन के लिए भी जाना जाता है। वैसे इस बात में कोई शक नहीं है कि ranchi झारखंड के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक है। दोस्तों, न्यू ईयर आते ही लोग अपने न्यू ईयर को खास बनाने के लिए पिकनिक की प्लानिंग करते हैं और अगर आप भी अपने न्यू ईयर की प्लानिंग कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आज मैं आपको ranchi और ranchi के आसपास के दस ऐसे बेस्ट टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में बताने जा रही हूँ जो पिकनिक के टाइम पर और भी ज़्यादा खास बन जाता है। हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। Number ten, biodiversity park. Biodiversity park जो कि पाँच सौ बयालीस एकड़ के एरिया में फैला हुआ है। यह पार्क प्राकृतिक प्रेमियों के लिए एक बहुत ही बेस्ट प्लेस है। यहाँ आपको झारखंड के विशिष्ट और दुर्लभ प्रजातियों के पौधे देखने को मिलेंगे। साथ ही यहाँ बच्चों से लेकर बड़ों तक के लिए कई तरह के एक्टिविटी भी मौजूद है। यह पार्क पौधे की कई पीढ़ी को संरक्षित करते हुए खूबसूरत हरियाली को दर्शाता है। इस पार्क में आप aquatic garden, rose garden, grass zone, palm garden, medicinal garden, bonsai zone, cactus zone और सन पॉइंट भी देख सकते हैं। Number nine, Birsa biological park. Birsa biological park जिसे ओरमांझी जू के नाम से भी जाना जाता है, जो कि ranchi टाउन से अप्रॉक्स बीस किलोमीटर की दूरी पर लोकेटेड है। आप यहाँ ranchi के किसी भी एरिया से ऑटो, कैब या खुद के व्हीकल से आप यहाँ पहुँच सकते हैं। यह उद्यान ranchi के प्रकृति में बसा एक बहुत ही खूबसूरत प्लेस है और साथ ही वन्य जीवों को देख आप एक अलग ही दुनिया में खो जाएंगे। Number eight, oxygen park. Oxygen park Ranchi के मोराबादी में स्थित है। यह पार्क ranchi के हर वक्त तेज रफ्तार से भागने वाली जिंदगी में एक प्यारा सा ठहराव और अपने शांत वातावरण के लिए काफ़ी फेमस है। इस पार्क में आपको चारों तरफ हरियाली के साथ साथ बच्चों के लिए कई तरह के झूले भी देखने को मिल जाएंगे। Number seven, rock garden. दोस्तों, ranchi के रॉक गार्डन को शहर के साथ साथ राज्य की सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली जगहों में से एक माना जाता है और ये भी माना जाता है कि जयपुर के बगीचे के बाद रॉक गार्डन महत्व और प्रसिद्धि में दूसरे स्थान पर है। रॉक गार्डन कांके डैम के किनारे स्थित है और दोस्तों यहाँ से कांके डैम का व्यू काफ़ी खूबसूरत लगता है। Number six, Jonha fall. Jonha waterfall Ranchi का एक बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है और यह ranchi से लगभग इकतालीस किलोमीटर की दूरी पर लोकेटेड है। जोन्हा फॉल तक पहुंचने के लिए लगभग सात सौ से अधिक सीढ़ियां बनी हुई है, जिसकी मदद से आप जोन्हा फॉल तक पहुंच सकते हैं और यह ranchi के लोगों का एक बहुत ही फेवरेट पिकनिक स्पॉट है।
Number five, Rukka dam. Rukka dam राजधानी ranchi से अप्रॉक्स चौबीस किलोमीटर दूर और मांझी में स्थित है और यह एक बहुत ही खूबसूरत tourist place है। दोस्तों, यह प्लेस उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा आइडियल चॉइस है जिनको भीड़ भाड़ प्लेसेस पसंद नहीं आते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी कम क्राउड देखने को मिलेगा। और रुक्का डैम के दूसरे साइड को गीता सूत के नाम से जाना जाता है और जिसे हर साल बहुत से लोग विजिट करना पसंद करते हैं। Number four, remix fall. राजधानी ranchi से लगभग चालीस किलोमीटर दूर यह एक बहुत ही खूबसूरत पिकनिक स्पॉट है। आप शायद यह ना जानते हो कि ये झरना काफ़ी ज़्यादा खास है, क्योंकि दसम फॉल ही आगे बढ़कर प्लेन सरफेस पर पहुंचती है और अपने साथ लाए गए रेत को यहाँ पर बिखेरती है और यही वजह है कि यहाँ पर आपको दूर दूर तक रेत ही रेत देखने को मिलेगा और जिसके कारण यह जगह पिकनिक के टाइम पर एंजॉय करने के लिए एक परफेक्ट डेस्टिनेशन बन जाता है। Number three, Birsa Munda memorial park. Birsa Munda memorial park, जिसे ranchi जेल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, यह पार्क भारत की आज़ादी में अपनी योगदान देने वाले भगवान बिरसा मुंडा की स्मृति को संजोए हुए है। यह पहले ranchi का जेल हुआ करता था और यह वही जेल है जहां भगवान बिरसा मुंडा ने अपने जीवन के आखिरी पल बिताए थे और इसी कारण इस पार्क में आपको भगवान बिरसा के जीवन से जुड़ी बहुत सारी स्मृतियां देखने को मिलेगी। इसके साथ ही यहाँ झारखंड के ट्राइबल्स की कला, संस्कृति, जीवन शैली और फेस्टिवल को बहुत ही खूबसूरती से दिखाया गया है। और यहीं पर भगवान बिरसा मुंडा की पच्चीस फीट ऊंची भव्य प्रतिमा भी स्थापित की गई है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यह ranchi का ही नहीं बल्कि झारखंड के सबसे बड़े पार्क में से एक है। आप कभी ranchi आए तो इस पार्क को विजिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। Number two, Hundru fall. Hundru waterfall Ranchi के सबसे फेवरेट टूरिस्ट प्लेसेस में से एक है और दोस्तों यह इतना फेमस पिकनिक स्पॉट है जिसे हर साल बहुत से लोग विजिट करना पसंद करते हैं। आपको यह जानकर गर्व होगा कि हुंड्रू वाटरफॉल झारखंड का दूसरा और इंडिया का थर्टी फोर्थ सबसे ऊंचा वाटरफॉल है। इस झरने को इतनी ऊंचाई और इतने खौफनाक तरीके से गिरते देखना काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और पीसफुल होता है। वैसे दोस्तों, झारखंड के खौफनाक झरनों की लिस्ट बनाई जाए तो उस लिस्ट में हुंड्रू फॉल का नाम जरूर होगा। Number one, Patratu valley. दोस्तों, जहां ranchi को याद किया जाता है यहाँ के खूबसूरत झरने और यहाँ के वेदर के कारण, वहीं पतरातू वैली ranchi का सबसे पॉपुलर टूरिस्ट अट्रैक्शन है। यह एक बहुत ही खूबसूरत घाटी है और जो अपने शानदार जिगजैग रोड के लिए भी काफ़ी फेमस है। दोस्तों, वैसे पतरातू वैली उन लोगों को काफ़ी पसंद आएगा जिन्हें लॉन्ग ड्राइव करना पसंद हो। इस घाटी से नीचे उतरते वक्त आपको बारह से ज़्यादा घुमावदार मोड़ मिलेंगे और यकीन मानिए, यह वैली आपको ट्रैवल का एक यूनिक एक्सपीरियंस देने में हमेशा कामयाब रहता है। इसके साथ ही आप पतरातू लेक रिजॉर्ट भी घूम सकते हैं। यह लेक लोगों के बीच में एक कारण से बहुत मशहूर है और वो है प्रवासी पक्षियों की झलक। आप यहाँ बहुत से खूबसूरत पक्षियों को देखकर अपनी ट्रैवल को यादगार बना सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इनमें से कौन सा प्लेस आपका फेवरेट है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही आप झारखंड की किस जगह से इस वीडियो को देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और अभी तक आप लोगों ने मुझे Instagram या फिर FACEBOOK में फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर ले, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल जरूर रखें। धन्यवाद।